हाय फ्रेंड आप सभी को UNIT DIGIT के ये फोर्थ वीडियो में वेलकम है। आज हम बात करेंगे कि किसी भी संख्या का या फिर किसी भी जो मल्टीप्लिकेशन दिया हुआ है उसका total number of prime factor कैसे निकालते हैं। तो हम लोगों ने देखा था कि UNIT DIGIT कैसे फाइंड करते हैं, कुछ मल्टीप्लिकेशन का भी देखा था कि कैसे हम लोग within second UNIT DIGIT को कैलकुलेट कर लेते हैं, क्या होता है, ठीक है। तो ना हम, हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इसमें क्या है कि हम लोगों ने कल थोड़ा सा रिवाइज़ कर लेते हैं कि देखा था कि अगर ज़ीरो वन फाइव सिक्स सिक्स अगर किसी संख्या का UNIT DIGIT हो और इसके ऊपर पावर कुछ भी हो तो उसमें फ़र्क नहीं पड़ता है, जो उसका UNIT DIGIT होता है वो ज़ीरो वन फाइव सिक्स ही होता है। ये ऑलरेडी मैं पीछे का वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हो तो प्लीज़ प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हो। तो अभी हम क्या करेंगे कि एक तो ये देख लेते हैं zero one five six to the power N, अगर इन संख्याओं का UNIT DIGIT फाइंड करना आ, कैसे फाइंड करते हैं वो देख लिए थे। उसके बाद एक और क्या देखा था कि अगर कोई किसी भी संख्या का UNIT DIGIT अगर नाइन है और उसका पावर में अगर ओड रहता है, ओड नंबर रहता है, तो उसका जो UNIT DIGIT होगा वो हमेशा यूनिट जो उस पावर जो मतलब उस संख्या का जो UNIT DIGIT होगा वो हमेशा नाइन ही रहता है। जैसे कि क्या था कि अगर मान लेते हैं सिक्स नाइन है, ठीक है, इसका पावर क्या है, इवन मतलब ओड है, ठीक है। तो मैं क्या बोला कि ये जो संख्या है, अगर किसी संख्या का UNIT DIGIT अगर नाइन है और उसका पावर अगर ओड है तो उसका UNIT DIGIT हमेशा नाइन होता है, ठीक है। दूसरा क्या बोला था कि अगर इसका पावर ओड इव मतलब इवन रह गया, अगर ये संख्या का UNIT DIGIT कितना है नाइन है और अगर इसका पावर कितना है इवन है हमारा फोर है, तो इसका UNIT DIGIT हमेशा क्या होगा, वन होता है। ये देख लिया था। और दूसरा देखा था फोर के बारे में कि अगर फोर अगर कि इसमें भी सेम था कि कोई संख्या है, मान लेते हैं, ठीक है, ये संख्या और इसका UNIT DIGIT कितना है फोर है, अगर इस पर हम कोई ओड नंबर मतलब ओड कोई पावर होता है तो इसका UNIT DIGIT हमेशा फोर होगा, ठीक है। और अगर इसी संख्या का फोर नाइन फोर का जो मतलब पावर है वो अगर इवन रहेगा तो इसका UNIT DIGIT कितना होगा, सिक्स होगा। मतलब मैं कहना क्या चाहता हूँ कि अगर किसी संख्या का UNIT DIGIT नाइन है और उसका पावर ओड होगा तो हमेशा उसका UNIT DIGIT नाइन होगा। अगर किसी संख्या का UNIT DIGIT नाइन है और उसका पावर अगर इवन है तो उसका जो हमेशा UNIT DIGIT होगा वो वन होगा। सिमिलरली फोर्थ फोर फोर का भी अगर किसी संख्या का UNIT DIGIT फोर है और उसका पावर अगर ओड है तो उसका जो UNIT DIGIT होगा वो हमेशा क्या होगा, फोर होगा। और अगर इवन है तो उसका UNIT DIGIT हमेशा छः होगा। तो हम लोगों ने तो देख लिया था कि अगर किसी संख्या का unit digit zero one five six four nine four nine four हो तो इजीली हम लोग फाइंड कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद का क्या है कि अगर आ, कुछ ऐसी संख्याएँ हैं जिसका अगर UNIT DIGIT ना ही जीरो वन फाइव सिक्स हो ना ही फोर हो तो उसका UNIT DIGIT हम लोग विद इन सेकेंड कैसे फाइंड करेंगे। तो चलो आ, तो चलिए हम लोग देखते हैं। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि एक मिनट, मान लेते हैं कोई क्वेश्चन है seven to the power one zero five, ठीक है, तो इसका UNIT DIGIT फाइंड करना है, फाइंड UNIT DIGIT, ठीक है। इसका हम लोग UNIT DIGIT कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है, हम्म, अभी आ रहा है, ठीक है। इसका UNIT DIGIT हम लोग कैसे फाइंड करेंगे? अगर ये हमारा क्वेश्चन रहता seven four one to the power five, तो एक सौ पाँच हमारा क्या है, ओड नंबर है, और इसका UNIT DIGIT कितना है, फोर है। तो फोर के पावर में अगर ओड नंबर होता है तो इसका UNIT DIGIT कितना होता है, सिक्स। इसका फटाक के बोल देते हैं इसका UNIT DIGIT मेरा सिक्स होगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, seven to the power one एक सौ पाँच, तो हमने तो जीरो वन फाइव सिक्स का देखा है, फोर नाइन का देखा है, सेवन को तो देखा नहीं है। तो इसको हम लोग कैसे फाइंड करेंगे? बस सिंपल से है कि अगर जो भी किसी संख्या के ऊपर ये जो ट्रिक है वो सभी, या तो जीरो वन फाइव सिक्स हो, किसी संख्या का UNIT DIGIT अगर जीरो वन फाइव सिक्स हो, फोर नाइन हो, कुछ भी हो, सभी के लिए वैलिड है। क्या करना है, जो भी संख्या दिया हुआ है और उसके ऊपर जो पावर है एक सौ पाँच है, उसको चार से डिवाइड कर देना, पावर को चार से डिवाइड कर देना। कितना आएगा, टू, और यहाँ पे कितना आएगा, छः, ठीक है। रिमाइंडर कितना बचेगा, वन, ठीक है। तो जो रिमाइंडर बच गया, मतलब जो भी संख्या दिया हुआ है उसका पावर को फोर से डिवाइड करना है। फोर से डिवाइड करने के बाद जो रिमाइंडर बचा, एक रिमाइंडर बचा, वो जो रिमाइंडर है वो उस संख्या का पावर हो जाएगा। मतलब कि कैसे लिखना है, सेवन का पावर एक सौ पाँच था, इसको चार से डिवाइड किए, चार से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर वन आया मेरा, और इस वन को ये सात का पावर हो गया। अब इसका अगर सात को वन से इंटू, सात को वन से इंटू करेंगे, मतलब सात, इसका मतलब क्या है कि सात एक बार मल्टीप्लाई होगा तो इसका UNIT DIGIT कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली एक और क्वेश्चन लेते हैं, चलो यहाँ पे एट है, ठीक है, और इसका नाइन्टी फाइव है। अब हमको इसका UNIT DIGIT फाइंड करना है, फाइंड UNIT DIGIT कैसे फाइंड करेंगे, कुछ नहीं करना है, नाइन्टी फाइव को फोर से डिवाइड करना है, कितना होगा, एट वन फाइव, चार तिया बारह ना, हाँ तीन बार में, ठीक है, बारह, तीन बचेगा, ठीक है। तो अब ये तीन हमारा क्या हो गया, रिमाइंडर बच गया। तो जो हमारा एट का पावर है, इसका मतलब जो एट है इसका पावर जो नाइन्टी फाइव है, ये इसका पावर थ्री हो जाएगा, मतलब रिमाइंडर पावर बन जाएगा। और आठ को अगर हम लोग तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, एट इंटू एट चौंसठ, और हमने क्या बोला था, मल्टीप्लाई करने के बाद जो सिक्सटी फोर आया है तो इसका UNIT DIGIT को फिर इससे मल्टीप्लाई कर लेंगे तो फोर इंटू एट बत्तीस, ठीक है। तो इसका जो UNIT DIGIT हो जाएगा, इसका जो UNIT DIGIT हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। नहीं समझ में आया, एक बार फिर से, क्या था मेरा, एट था, नाइन्टी फाइव था, इसका UNIT DIGIT फाइंड करना था। तो इसमें क्या करेंगे कि जो नाइन्टी फाइव है उसको फोर से डिवाइड किया हमने, ठीक है। फोर से डिवाइड करने के बाद हमारा जो रिमाइंडर आया वो कितना आया, सॉरी रिमाइंडर हमारा तीन आया, ठीक है। तो जो हमारा रिमाइंडर तीन आया, इस थ्री को ये जो रिमाइंडर है वो इस संख्या का पावर बन जाएगा, ठीक है। इस पावर का मतलब क्या है, eight into eight into eight, ये मतलब है, ठीक है। अब हम हमने क्या देखा था कि ये एट से एट को इंटू करेंगे तो कितना आएगा, चौ सिक्सटी फोर आएगा, ठीक है। अब हमने क्या देखा था कि जो मल्टीप्लिकेशन करने के बाद जो UNIT DIGIT ले होता है उसको हम लोग मतलब इस दोनों का मल्टीप्लिकेशन का जो UNIT DIGIT होता है उसको नेक्स्ट संख्या के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। तो इस दोनों मल्टीप्लिकेशन का UNIT DIGIT यूनिट मतलब सॉरी UNIT DIGIT क्या है, फोर है, तो ये फोर इंटू क्या होगा, एट, तो क्या होगा, आठ चौक बत्तीस। तो अब ये जो बत्तीस है इसका UNIT DIGIT कितना है, टू, मतलब ये जो टू है वो क्या होगा, eight nine to the power five का UNIT DIGIT कितना होगा, टू होगा। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, और अगर समझ में आया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह के वीडियो देखने के लिए, और शेयर ज़रूर करें भाई लोग। Thank you.